नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि tinfal solution का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, tinfal solution को कैसे लगाना चाहिए और tinfal solution की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि tinfal solution को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि कितने दिन बाद tinfal solution का असर दिखना शुरू होता है। टिनफॉल एक ब्रांड नेम है। tinfal solution के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन मिनोक्सिडिल होता है। tinfal solution 5% और 10% की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। tinfal solution का उपयोग बालों की झड़ने की समस्या को ठीक करने के लिए और बालों की रीग्रोथ को बढ़ावा देने के लिए tinfal solution का उपयोग किया जाता है। tinfal solution बालों की झड़ने की समस्या को कम करता है और नए बालों को उगाने में मदद करता है। tinfal solution सिर की त्वचा में ब्लड वेसल्स को चौड़ा करता है, जिसकी वजह से हेयर फॉलिकल्स में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाता है। हेयर फॉलिकल्स में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ने की वजह से बालों को ज्यादा ऑक्सीजन व न्यूट्रिशंस मिलने लग जाते हैं, जिसकी वजह से नए बालों की ग्रोथ भी बढ़ जाती है। बालों को स्वस्थ व मजबूत बनाए रखने के लिए शरीर में विटामिन्स बहुत ही जरूरी होते हैं। शरीर में विटामिन्स की कमी होने पर भी बाल पतले होकर झड़ना शुरू हो जाते हैं, इसलिए डॉक्टर आपको tinfal solution को लगाने के साथ साथ मल्टीविटामिन टैबलेट भी लेने की सलाह दे सकते हैं ताकि आपको बेहतर परिणाम मिल सके। अब हम डिस्कस करेंगे कि tinfal solution को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। tinfal solution को दिन में 2 बार और सुबह व शाम को लगाना रिकमेंडेड होता है। महिलाओं के लिए मिनोक्सिडिल 2% सॉल्यूशन का उपयोग करना रिकमेंडेड होता है और पुरुषों के लिए टिनफॉल 5% या tinfal 10% solution का उपयोग करना रिकमेंडेड होता है। tinfal solution को लगाने से पहले आपको अपने हाथों को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। ड्रॉपर या स्प्रे की मदद से 1 मिलीलीटर tinfal solution को प्रभावित एरिया पर लगाना चाहिए। tinfal solution को प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैलाकर लगाना चाहिए और tinfal solution को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। बेहतर परिणाम पाने के लिए tinfal solution को केवल सिर की त्वचा पर ही लगाना चाहिए। tinfal solution को बालों में नहीं लगाना चाहिए। एक बार में 1 मिलीलीटर tinfal solution को ही लगाना रिकमेंडेड होता है और एक दिन में 2 मिलीलीटर से ज्यादा tinfal solution को नहीं लगाना चाहिए। शाम को tinfal solution को लगाने के बाद आपको तुरंत नहीं सोना चाहिए। tinfal solution को सोने से कम से कम 1 घंटे पहले लगाना चाहिए। tinfal solution को लगाने के बाद भी आपको अपने हाथों को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। tinfal solution को सही तरीके से और नियमित रूप से लगाने के दो महीने बाद tinfal solution का असर दिखना शुरू हो जाता है, लेकिन कुछ व्यक्तियों में tinfal solution का असर दिखने में चार महीने तक का भी समय लग सकता है। बेहतर परिणाम पाने के लिए आपको tinfal solution को लगातार एक साल तक लगाना पड़ सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि tinfal solution की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में tinfal solution की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन यदि किसी व्यक्ति को tinfal solution को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज जलन, खुजली, त्वचा पर सूजन, त्वचा पर रेडनेस, त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर सुई चुभने जैसी संवेदना होती है तो ये लक्षण tinfal solution की वजह से एलर्जी होने पर हो सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति को tinfal solution को लगाने के बाद ऐसा कोई लक्षण होता है तो तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि tinfal solution को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति के बाल किसी ड्रग treatment की वजह से उड़ गए हैं, जैसे कैंसर के इलाज में उपयोग की जाने वाली दवाओं की वजह से बाल झड़ सकते हैं और सिर में गंजापन भी हो सकता है। इसलिए यदि किसी व्यक्ति के बाल किसी दवा की वजह से झड़ गए हैं तो ऐसी स्थिति में tinfal solution को लगाना रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि ऐसी स्थिति में tinfal solution प्रभावी नहीं होता है। tinfal solution को नहाने के तुरंत बाद नहीं लगाना चाहिए। tinfal solution को लगाने से पहले आपके सिर की त्वचा बिल्कुल सूखी होनी चाहिए और नहाने के कम से कम एक घंटे बाद ही tinfal solution को लगाना चाहिए। 18 वर्ष से कम उम्र के व्यक्तियों के लिए tinfal solution को लगाना रिकमेंडेड नहीं है। सिर को शेव करवाने के बाद यानी पूरी तरह गंजा होने के बाद tinfal solution को लगाना रिकमेंडेड नहीं है। tinfal solution को आंखों के आसपास नहीं लगाना चाहिए। अगर गलती से tinfal solution आपकी आंखों में चला गया है तो आपको तुरंत ही पानी की मदद से आंखों को धो लेना चाहिए। अगर आपके बालों को उड़े हुए काफी साल यानी दो तीन साल से अधिक समय हो चुका है या अगर आपके सिर के बाल पूरी तरह से उड़ चुके हैं और आप बिल्कुल गंजे हो चुके हैं तो ऐसे व्यक्तियों के लिए tinfal solution को लगाना रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि ऐसे व्यक्तियों में tinfal solution से अच्छे परिणाम मिलने की संभावना बहुत ही कम होती है। अगर tinfal solution को छह महीने लगातार लगाने के बाद भी बालों की ग्रोथ में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं होता है तो ऐसे व्यक्तियों को tinfal solution को नहीं लगाना चाहिए। tinfal solution को किसी दूसरे हेयर ऑयल में मिलाकर नहीं लगाना चाहिए। सिर की त्वचा पर कोई घाव होने पर या सिर की त्वचा में कोई इन्फेक्शन होने पर tinfal solution को नहीं लगाना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए tinfal solution का उपयोग करना सुरक्षित नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को tinfal solution को नहीं लगाना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका tinfal solution से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।